और इन साथियों को रेंप वाक स्टेज पर रेंप वाक पर इस्सा मिलेगा यानि उनको पूरा एक अच्छा सा सम्मानित होने का और रेंप वाक में आनन्द लेने का मौका मिलेगा और डिजिटल सर्टिफिकेट मिलेगा फिर 25,000 पर्चे जोलियम के लिए लखेटर में तो उसी रेटर से बढ़ते जाएंगे इवेंट में सामिल होने के लिए पातरता इनको कपल एंट्री सर्ट दुबारा एक बार अनिम्यूट करना पड़ेगा इस आपकर सब उपवार मिलेंगे और एक्षांदार मौका मिलेगा की सोल द्वारा मेक अप करने का की सोल द्वारा मेक अप किया जाएगा और रेंप वाक में हिस्सा मिलेगा और इनको एक शांदार ट्रोफी द्वारा संबनित किया जाएगा स्टेज पर फिर आजाते हैं अपन पचास जार पर्चे जोलें तो इनके लिए क्या होगा कि कूपन बढ़ जाएंगे एंट्री में समयल होने की पात्रता है जो इनके लिए और भी संदार से कि ट्रोफी होगी जो सबसे संदार ट्रोफी से इनको स्टेज पर समनित किया जाएगा इस तरह से डबल आकर्षन हो गया है एक तो इन्योग्रेशन का आकर्षन बिलवाडा जो सब आना चाहते हैं एक तो समन्य तरीके से आते हैं समन्य इवेंट में आते हैं और एक इस इनर्जी लेने का मौका मिलेगा और जो भी साथी इसमें आएंगे मेरे को नहीं लगता है कि अपना एक सफलता का बहुत बड़ा ने लेने में वह सफल होंगे इसमें कोई चूप नहीं होगी तो एक बहुत ही शांदार अद्बुत मौका बिजनिस बढ़ाने का मौका बहुत सारे लाब मुझे दिखाई दे रहे हैं इसकी थोड़ी सी जो नियम वज सर्थे में जो एक सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि हमने अक्टूबर में उतना नहीं किया तो क्या करेंगे तो उसको आप मैं पहले भी बता चुका हूँ नौवंबर में कवर कर सकते हैं उसको नहीं गिना जाएगा उसको भी जोड़ा जाएगा पूरा प्रतेक इवेंट में लग अलग अलग निकाला जाएगा यह मैं पता चुका हूँ लग की ड्रो धाई जार यानि प्री डायमेंट क्लब करने वाले और फिल्ड में बाकी सभी सातियों को सब के लिए वो तो भी लग्किट्रों में वो सब सामिल होंगे लेकिन जो वहां दिये जाने वाले जो गिप्ट ist right उनहीं को मिलेंगे जो वाएवेंट में उपस्तित होंगे वह घर बेज रही जाएगा iam इवेंट में दिए कि यह लाबों के अलावा डायमन्ट क्लब जैसे यह इवेंट में आप आ आगये आपको ट्रॉफी दे दी आपको जो भी सम्मानित किया गया है लेकिन वो जो डायमन्ट क्लब की जो बाकी की जो कौलिफिकेशन है यह जो साल पर के बार प्यूर मिलना है व और कोई ऐसा कोई छोटा मोटा कुछ चेंज करना पड़ा किसी कारण से तो वह आपको सुचित किया जाएगा यह थोड़े से नियम में सरते हैं बाइक की कुछ और भी बाते होगी तो आपको बाविश्य में बता ही जाएगी तो